मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं BCCI उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला जी। सर, गाजियाबाद के लिए कितनी बड़ी बात है, एक नया हब के रूप में तैयार होगा गाजियाबाद जब स्टेडियम बन जाएगा।
नहीं, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश पश्चिम उत्तर प्रदेश को ध्यान में रखें। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चाहते हैं कि स्टेडियम हो। पूर्वी उत्तर प्रदेश में बनारस में बन रहा है, उसका काम ऑलरेडी चालू हो गया। जो सेंट्रल यूपी है वहाँ ऑलरेडी लखनऊ, कानपुर दोनों जगह स्टेडियम है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हमारा प्रयास चल रहा है कि यहाँ पर कुछ बाधाएं हैं, वो बाधाएं दूर होने पर जो है हम इसका निर्माण करेंगे।
सर, एक पॉलिटिकल सवाल है सर, टीएमसी ने आज अपने सभी बयालीस उम्मीदवारों की घोषित सूची जो है वो जारी कर दी है। कांग्रेस India गठबंधन में टीएमसी के मतलब साथ मानी जा रही थी, बीच में इस तरह की सूचना है कि जो सीट है वो कांग्रेस के कुछ उम्मीदवारों को दी जाएगी, क्या कहना है आपका?
देखिए, सीट शेयरिंग और एक चीज है और India गठबंधन में होना एक अलग चीज है। तो India गठबंधन में तो टीएमसी है ही, वो तो है ही India गठबंधन में। सीट शेयरिंग अलग चीज है। अब जैसे पंजाब में आम आदमी पार्टी के साथ सीट शेयरिंग वहां नहीं है, लेकिन दिल्ली में है। तो इसी तरह से इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। India गठबंधन का हिस्सा तृणमूल कांग्रेस है।
सर, आखिर में सर यूसुफ पठान को भी उम्मीदवार बनाया गया है खिलाड़ी के तौर पर और उन्हें पूर्व क्रिकेटर रहे हैं, BCCI उपाध्यक्ष के तौर पर आप क्या शुभकामनाएं देंगे उन्हें?
देखिए, वो रिटायर्ड खिलाड़ी हैं, उनका जो कोई भी अपनी नई पारी शुरू करना चाहे कौन रोक सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। साफ तौर से BCCI उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला का यही कहना है कि जो पूर्व क्रिकेटर हैं वो अपनी नई पारी की शुरुआत कर रहे हैं, इसके लिए कौन रोक सकता है। और जहां तक बात करें अगर गाजियाबाद में, तो एक तरह से नई शुरुआत गाजियाबाद के लिए होगी जब यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनकर तैयार होगा। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP News, गाजियाबाद। गाजियाबाद को नए क्या गाजियाबाद को नए अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम की सौगात मिली है। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं गाजियाबाद क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष राकेश मिश्रा जी। सर, ये बताइए कि किस तरह की दिक्कतें थी जिसके चलते इतने जो देरी है वो स्टेडियम के शिलान्यास में आई और अब ये बनकर तैयार हो जाएगा।
देखिए, दो विशेष रूप से केवल दो दिक्कतें थी। एक आप जो देख रहे हैं ये हाई टेंशन की लाइन, जो कि जमीन जब हमारे स्वामित्व में थी उसके बाद में ये जो लाइनें निकली तो जो सरासर गलत थी। तो एक तो हाई टेंशन लाइन की थी, दूसरी थी एफ ए आर से संबंधित जो है ना कि जिस तरीके से जो एग्रीकल्चरल रिक्रिएशनल लैंड थी और एक स्टेडियम के निर्माण के लिए जहां पचास पचपन हजार की कैपेसिटी होती है तो उसके लिए एफ ए आर की ज़्यादा की आवश्यकता होती है। तो ये दो एक इसमें जो बड़ी समस्याएं थी जो अब तक जिसकी वजह से कि ये इतना समय तक लंबित रहा।
आज इसका शिलान्यास हो, हो गया है, क्या उम्मीद की जाए कब तक ये स्टेडियम बन के भव्य रूप में तैयार हो जाएगा और जिसमें जिसके बाद जो मैचेस हैं वो खेलने की प्रक्रिया वो शुरुआत हो जाएगी?
हाँ जी, देखिए मैं आपको क्लियर करूं कि जहां तक मैं समझता हूं कि फर्स्ट क्लास मैच फर्स्ट क्लास मैच, मेरा मतलब है कि जो रणजी ट्रॉफी वगैरह तक हैं, ये सारे मैच तो आपको एक साल के अंदर ही अंदर निश्चित रूप से यहाँ पर खेलने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट अगले साल के जो सीज़न आएगा उसमें रणजी ट्रॉफी मैचेस को हम ये चाहेंगे कि वो इसी उसके ऊपर, इसी ग्राउंड के ऊपर हों। और जो अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम जो है उससे संबंधित जो मैचेस हैं वो 2026 के लास्ट तक हमारी ये कोशिश होगी कि इसको हम पहले चरण की जो हमारी 30,000 की हम कैपेसिटी सोच रहे हैं कि उसको हम इसको पूरा कर लें 2026 के लास्ट तक।
कुल, कुल कितना बजट रहेगा और as a Ghaziabad cricket association के प्रेसिडेंट आपके लिए कितनी बड़ी बात है कि गाजियाबाद में इस अंतर्राष्ट्रीय स्तर के लेवल का जो क्रिकेट स्टेडियम है वो बन, बनने जा रहा है?
देखिए लिए मेरे लिए, हर क्रिकेट प्रेमी के लिए, हर खिलाड़ी के लिए, हर गाजियाबाद वासी के लिए, और मैं कह रहा हूँ पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हर वासी के लिए ये बड़ी हर्ष का विषय है, बड़ी गौरव की बात है कि गाजियाबाद जैसे क्षेत्र में एक इतना बड़ा भव्य अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनने के लिए जा रहा है, जो कि मैं समझता हूं कि काफ़ी आधुनिक होगा। जैसे कि पूर्व में राजीव शुक्ला जी ने कहा कि कुछ चीज़ें इसमें हम अलग से लेकर के चलेंगे, अच्छी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा। तो मैं समझता हूं कि ये हम सभी के लिए, पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए बहुत खुशी की बात है। और क्योंकि ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी जो उन्होंने गाजियाबाद क्रिकेट एसोसिएशन पर विश्वास करके और हमारे को मिली हुई थी, तो उसमें आज वो अगर उसका वो फलीभूत होकर के आज जो शिलान्यास के रूप में सामने ही है, तो निश्चित रूप से कि हम बहुत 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 ज़्यादा प्रसन्न हैं सभी।
बजट कितना रहेगा सर?
बजट साढ़े चार सौ करोड़ रुपए का बजट रहेगा इसका।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो साफ तौर से साढ़े चार सौ करोड़ के बजट के बाद ये जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है वो गाजियाबाद में बनेगा और गाजियाबाद की बात करें तो खास तौर से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए बड़ी सौगात के रूप में ये स्टेडियम बनने जा रहा है। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP news, गाजियाबाद।